सो हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी को बताऊंगा कि 2024 में NIT Delhi में एडमिशन लेने के लिए बीटेक में कितनी रैंक चाहिए आप सभी को आपकी कैटेगरीज में, चाहे आप जनरल से बिलोंग करते हो, EWS, OBC, SC, ST, PWD या फिर फीमेल कैंडिडेट या फिर होम स्टेट, अदर स्टेट, सबकी बात करूंगा। आप सबको कितनी रैंक पे 100% एडमिशन मिल जाएगा। NIT Delhi की बात कर रहा हूँ, यहाँ बीटेक की सभी ब्रांचेस की बात करूंगा। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं। देखो, सबसे पहले artificial intelligence and data science की बात करते हैं। यहाँ पर समझते हैं पहले कोटा। देखो HS है यानी कि होम स्टेट, और मैं आगे अदर स्टेट के लिए भी बताऊंगा इसी वीडियो में। सी टाइप ओपन मतलब जनरल, जिनको पता है बहुत अच्छी बात है, जिनको नहीं पता उनको मैं बता रहा हूँ फर्स्ट टाइम के लिए। जेंडर न्यूट्रल यानी यहाँ पर मेल फीमेल दोनों आ जाते हैं, और जो सबसे लास्ट में है उतनी ही रैंक आप सभी को चाहिए JEE Mains 2024 में 11,724 अप्रॉक्स, ये एक्सपेक्टेड रैंक्स हैं। तो AI अगर आपको एडमिशन लेना है NIT Delhi में बीटेक AI में, तो अगर आपने 12th Delhi से किया है, होम स्टेट कोटा अगर आपका आता है, आप जनरल है, तो आपको 11,000 तक रैंक चाहिए, 12,000 पे भी हो जाएगा। फीमेल के लिए बात करें, देखो नेक्स्ट जो सेकंड कॉलम है फीमेल के लिए है, जो जनरल फीमेल है उनके लिए 10,000 चाहिए, फीमेल के लिए थोड़ा हाई है यहाँ पर, वैसे होता नहीं है। EWS female को 4900 चाहिए, OBC को 4500 चाहिए। अब इनको इतनी ज़्यादा क्यों चाहिए, जनरल से हाई है। अब आप बोलोगे यार इससे अच्छा कैटेगरी ना लगाएं, बट ये कैटेगरी रैंक कट ऑफ है, आपको बेनिफिट मिल रहा है। अब यहाँ पर बात करते हैं अदर स्टेट जनरल के लिए, ओपन के लिए, ओपन यानी जनरल, तो 9200 रैंक चाहिए। देखो वहाँ पर चाहिए था, ज़्यादा चाहिए था, बट यहाँ पर देखो टफ कॉम्पिटिशन है अदर स्टेट के लिए, ऑब्वियसली होता है। अब यहाँ पर बात करें बीटेक सिविल इंजीनियरिंग के लिए HS यानी होम स्टेट के लिए 31,000 तक पे, 32 पे भी हो जाएगा आपका, 33 पर भी चांसेस हैं, क्योंकि ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ्स हैं, अनसर्टेन है, लेकिन ये एक आइडिया आपको लग जाएगा, इतनी रैंक पे आपका हो जाएगा। और ये राउंड 1 के लिए है तो हाई है। बाकी अदर स्टेट को 27,000 चाहिए। देखो यहाँ पर थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा अच्छी रैंक आपको लानी पड़ेगी। अब होम स्टेट अदर स्टेट का ये सीन है, देखो अगर आपने 12th Delhi से किया है या दिल्ली NCT Delhi से, तो आपका होम स्टेट आएगा NIT Delhi. अगर आपने 12th other state से किया है, कोई भी बोर्ड हो, कहीं भी आपका होम टाउन है, उससे कोई लेना देना नहीं है। अगर दिल्ली के अलावा कहीं बाहर से किया तो आपका अदर स्टेट आएगा। CS के लिए देखो होम स्टेट को 11,000 चाहिए, और लगभग AI की भी यही कट ऑफ थी, और इसका रिव्यू भी मैं इसी वीडियो के अंदर दे दूंगा थोड़ा बहुत। फीमेल के लिए 16,000, यहाँ देखो फीमेल को थोड़ा सा बेनिफिट है। बाकी ये सारी कैटेगरी रैंक कट ऑफ है, इस बात का ध्यान देना है। जिनको नहीं पता मैं बता दूं, आगे एग्जांपल देके बताऊंगा। अदर स्टेट में देखो 8400 है और फीमेल के लिए 12,000 है। अब यहीं अगर हम EWS की बात करें तो देखो जनरल में 8400 है और EWS के लिए 1200 है। तो आप बोलोगे EWS लगाने का फ़ायदा क्या जब हमें यहाँ पर मिल नहीं रहा, बट यहाँ पर सिर्फ EWS candidates count हो रहे हैं, तो आपको आपके कैटेगरी का बेनिफिट मिल रहा है, don't worry.
और यहाँ पर आप अच्छे से स्टॉप करके देख सकते हो जिस भी ब्रांच या कैटेगरी का देखना चाहते हो। इलेक्ट्रिकल की बात करें, यहाँ पर बीटेक इलेक्ट्रिकल की होम स्टेट में 21,000 तक चाहिए, फीमेल के लिए 26,000, PWD 1181, इसमें सिर्फ PWD count होंगे, OBC में सिर्फ OBC count होंगे, SC में सिर्फ SC। ये कैटेगरी रैंक कट ऑफ्स होती हैं। अदर स्टेट के लिए 17,000 चाहिए, कॉम्पिटिशन टफ रहता है यूजुअली अदर स्टेट्स में। और अब देखो यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़, यहाँ पर बहुत सारी रिसेंटली ब्रांचेस ऐड हुई हैं। जब NIT Delhi starting में 3 ही ब्रांचेस थी, computer science, electrical and electronics and electronics and communication, यानी CSE, ECE और EE। और यहाँ पर ECE की देखते हैं एक बार, होम स्टेट 15,000, फीमेल 19,000। तो यहाँ पर बहुत सारी ब्रांचेस ऐड हुई हैं रिसेंटली और प्लेसमेंट्स काफ़ी अच्छी देखने के लिए मिलती हैं। और आगे और भी बताता हूँ इसके रिव्यू में। अदर स्टेट देखो पहले 12,000 इतनी रैंक अगर आपकी आती है, 13,000 पे भी चांसेस हैं आपके, फीमेल 18,000। NIT Delhi देखो एक न्यू NIT है, न्यू इन the sense यार इतना टॉप पे नहीं आता, टॉप 15 में भी नहीं आता NIT Delhi, but placements अगर आप देखोगे तो टॉप 15 के अंदर होना चाहिए। इसकी प्लेसमेंट्स देखो 3 ही ब्रांचेस की बैच अभी पास आउट हुए हैं, पुराने जो 3 ब्रांचेज हैं, तो इसलिए इनकी प्लेसमेंट काफ़ी कमाल की हो जाती है, ब्रांचेस तीनों अच्छी हैं। और सिविल मैकेनिकल तो बाद में ऐड हुई है। मैकेनिकल देखो होम स्टेट 27,000, फीमेल 39,000। और AI तो अब भी हुई है, जस्ट लास्ट ईयर भी AI नहीं थी I think. सो यहाँ पर प्लेसमेंट्स अच्छी हो जाती हैं। कैंपस देखो दिल्ली से बाहर है इसका, इतना मतलब लोकेशन काफ़ी सही नहीं है, मतलब वैसे तो अच्छा ही बोलूँगा NIT है, बट अगर हम अदर टॉप के NIT से कंपेयर करें तो इतना सही लोकेशन नहीं है। अदर स्टेट 20,000, मतलब दिल्ली के बाहर है, खेतों में है और हाईवे है वहाँ पर I think, वो मैंने देखा है। सो यहाँ पर ब्रांचेस कंप्लीट हो जाती हैं, ज़्यादा ब्रांचेस हैं नहीं यहाँ पर। सो अभी रिसेंटली कुछ ब्रांचेस ऐड हुई हैं, बाकी प्लेसमेंट्स डिसेंट हो जाती हैं। इसकी डिटेल में मैंने ब्रांच वाइज प्लेसमेंट्स पिछले 2-3 साल की कर रखी हैं, तो जाकर देख सकते हो, सर्च करोगे तो मिल जाएगा। और यहाँ पर कुछ भी पूछना है बताना हो तो कमेंट्स में पूछ सकते हो, या फिर इंस्टाग्राम पर भी। मेरी इंस्टाग्राम आईडी की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, मेरी पर्सनल आईडी है। और वीडियो पसंद आई, इन्फॉर्मेटिव लगी, लाइक जरूर कर देना। नेक्स्ट किस NIT पर ऐसे ही कट ऑफ चाहिए तो कमेंट कर देना, मैं लेकर आ जाऊंगा। अदरवाइज मैं सब कवर कर दूंगा, सभी NITs, IITs, IIIT, GFTI। तो सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसी वीडियोस मैं डेली लेके आता हूँ, कोई इंपॉर्टेंट वीडियो आप मिस ना करो इसीलिए। बाकी मिलते हैं कल की एक और ऐसे ही इंपॉर्टेंट वीडियो में।